Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं the reluctant fundamentalist. The reluctant fundamentalist को लिखा है Mohsin हामिद ने, जो कि एक पाकिस्तानी राइटर हैं। Mohsin हामिद ने इस नावल को 2007 में पब्लिश किया। ये नावल एक्चुअल में फ्रेम स्टोरी की टेक्निक को यूज़ करते हुए लिखा गया। फ्रेम स्टोरी का मतलब ये है कि स्टोरी के अंदर ही एक दूसरी स्टोरी को नरेट किया जा रहा है। तो ये नावल फ्रेम स्टोरी की टेक्निक को यूज़ करते हुए लिखा गया है। ये नावल एक सिंगल इवनिंग के अंदर कंप्लीट हुआ। इसके अंदर हम देखते हैं कि मेन कैरेक्टर चंगेज़ और एक फॉरेनर, जिसको हम अमेरिकन कंसीडर करते हैं, वो एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। ये नावल एक्चुअल में ड्रामेटिक मोनोलॉग की फॉर्म में है, जिसमें हम मोनोलॉग देखते हैं चंगेज़ के दरमियान और फॉरेनर जिसको हम अमेरिकन कह रहे हैं उसके दरमियान। तो ये नरेटर के पॉइंट ऑफ व्यू को यूज़ करते हुए इस पूरे नावल को बयान किया गया है। नावल की स्टोरी क्या है ये हम देखते हैं। The reluctant fundamentalist, ये कहानी है पाकिस्तान के शहर लाहौर में बसने वाले एक आदमी चंगेज़ की। एक शाम चंगेज़ लाहौर के बाज़ार में एक अजनबी इंसान से मिलता है। वो शक्ल सूरत से अमेरिकन लग रहा होता है। चंगेज़ उसके करीब जाता है और उसे एक करीबी कैफ़े के अंदर ले जाता है, जहां पर वो उसे चाय ऑफ़र करता है। वो दोनों कैफ़े में चाय पीने के लिए बैठ जाते हैं। चंगेज़ उस अजनबी आदमी को अपने अमेरिका में गुजारे हुए वक्त के बारे में बताता है। वो अजनबी आदमी बहुत बेचैन लग रहा होता है, लेकिन वो खामोशी से बैठकर चंगेज़ की कहानी को सुनता है। चंगेज़ पाकिस्तान के एक बहुत ही इज़्ज़तदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। वो पाकिस्तान से अमेरिका तालीम के लिए चला जाता है। वो अमेरिका की यूनिवर्सिटी प्रिंसटन में दाखिला ले लेता है और वहाँ पर एक बहुत ही ज़हीन तालिब इल्म साबित होता है। वो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद अमेरिका की एक कंपनी अंडरवुड सैमसन में इंटरव्यू देता है और उस कंपनी का वाइस प्रेसिडेंट जिम उसकी काबिलियत को देखते हुए उसे जॉब दे देता है। प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद और अंडरवुड सैमसन में नौकरी करने से पहले वो अपनी छुट्टियां गुजारने के लिए ग्रीस जाता है, जहां पर वो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट एरिका से मिलता है। वो उसकी खूबसूरती से बहुत मुतासिर होता है। ग्रीस में छुट्टियां गुजारने के बाद चंगेज़ न्यूयॉर्क वापस आ जाता है और अंडरवुड सैमसन में अपने करियर का आगाज़ करता है। वो वहाँ पर बहुत सारे दोस्त बनाता है और अपने कोलीग्स और सुपरवाइज़र्स की तारीफ़ों का मरकज़ रहता है। उसी दौरान वो एरिका से भी मिलना जुलना बरकरार रखता है, लेकिन एरिका अपने बॉयफ्रेंड क्रिस की वफ़ात के बाद बहुत अफसुर्दा रहती है, इसलिए उसे चंगेज़ में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं होती।
चंगेज़ अपने कंपनी की काम से फ़िलीपींस के शहर मनीला जाता है, जहां पर उसे सितंबर 11, 2001 को अमेरिकन ट्विन टावर्स की तबाही के बारे में पता चलता है। उसे ये सुनकर बहुत बुरा लगता है और वो अपना काम मुकम्मल करके न्यूयॉर्क वापस आ जाता है। न्यूयॉर्क वापस आने पर चंगेज़ को एयरपोर्ट पर ही रोक लिया जाता है। चंगेज़ को ये देखकर बहुत बुरा लगता है क्योंकि अमेरिका और इंडिया इस सब का ज़िम्मेदार पाकिस्तान को मान रहे होते हैं। चंगेज़ ये देखकर बहुत बेचैन महसूस करता है और वो अपनी बेचैनी दूर करने के लिए पाकिस्तान अपनी फैमिली से मिलने आ जाता है। फैमिली से मिलने के बाद वो वापस न्यूयॉर्क जाता है, जहां वो काम के सिलसिले में चिली का दौरा करता है। दौरे के दरमियान एक कंपनी का प्रेसिडेंट जॉन बातिस्ता उससे मिलता है। जॉन बातिस्ता चंगेज़ का मुवाज़ना एक जैनसरी से करता है। जैनसरी एक क्रूसेड इरा के सिपाही को कहा जाता है, जिसको किडनैप करके अपने कल्चर से दूसरे मुल्क में लाया जाता है, उसे ज़बरदस्ती अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ लड़वाया जाता है। चंगेज़ को उसके अल्फाज सुनकर बहुत गुस्सा आता है, लेकिन उसको उसके अल्फाज सही लगते हैं क्योंकि वो भी अमेरिकन कंपनी में काम करके पाकिस्तान को नुकसान ही पहुंचा रहा होता है। ये सुनकर चंगेज़ अपना काम दरमियान में छोड़कर ही न्यूयॉर्क वापस चला जाता है, जहां पर उसे उसकी कंपनी से निकाल दिया जाता है और वो पाकिस्तान हमेशा के लिए वापस आ जाता है। पाकिस्तान वापस आकर चंगेज़ एक यूनिवर्सिटी में काम शुरू कर देता है और वो एंटी अमेरिकन डिमॉन्स्ट्रेशन को भी सपोर्ट करने लग जाता है। चंगेज़ जब उस अजनबी आदमी को अपनी ये सारी कहानी सुना रहा होता है तो उस दरमियान वो उसकी बेचैनी को भी महसूस करता है और उसको लगता है कि वो अजनबी आदमी अपने जैकेट के नीचे कुछ छुपाए हुए है। लेकिन चंगेज़ इस सब को नज़रअंदाज करते हुए उस अजनबी आदमी को उसके होटल तक हिफाजत से पहुंचा देता है और यहाँ पर यह नावल ख़त्म हो जाता है। स्टोरी को हमने देख लिया, अब हम इस नावल का थोड़ा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी देख लेते हैं। 9/11 के इंसिडेंट के बाद बहुत सारे राइटर्स उस इंसिडेंट के आफ्टरमैथ के बारे में लिखने लगे और उसका क्या नेगेटिव इम्पैक्ट था लोगों पर, अमेरिकन लोगों पर, उसके बारे में लिखने लगे। लेकिन Mohsin हामिद के इस नावल ने एक पाकिस्तानी अमेरिकन को आवाज़ दी। मतलब ये कि किस तरह से पाकिस्तानी अमेरिकन अमेरिका में रहते हुए विक्टिमाइज़ हो रहे थे, वो रेशल डिस्क्रिमिनेशन का सामना कर रहे थे, उन्हें किन प्रॉब्लम से गुजरना पड़ रहा था। वही चीज़ हम देखते हैं चंगेज़ के ज़रिए कि जब वो अमेरिका में रह रहा था तो उसको एक जैनसरी से तशबीह दी, उसके अलावा उसको एयरपोर्ट पे रोक लिया गया और ऑफिस के अंदर भी लोगों के रवैये उसके साथ बदल गए। तो ये एक्चुअल में एक पाकिस्तानी अमेरिकन की आवाज़ बनी कि किस तरह से दूसरे लोग भी इससे विक्टिमाइज़ हो रहे थे अमेरिका के अंदर, पाकिस्तानी लोग जिनको टेररिस्ट कहा जा रहा था।
इस नावल के अंदर जो मेन चीज़ हम लोग देखते हैं वो है आइडेंटिटी क्राइसिस। चंगेज़ अमेरिका में रहते हुए अपनी डबल आइडेंटिटी के साथ सफ़र कर रहा होता है। वो पाकिस्तानी और अमेरिकन इन दोनों के दरमियान सफ़र कर रहा होता है। जब वो एरिका के साथ होता है तो वो उसके बॉयफ्रेंड क्रिस का हुलिया लेता है ताकि वो उसके साथ रह सके। उसके अलावा भी उसको अपनी आइडेंटिटी की वजह से सफ़र करना पड़ता है, पाकिस्तानी होने की वजह से उसे सफ़र करना पड़ता है। वो अपने आप को अमेरिकन कंसीडर कर रहा होता है, लेकिन उसकी पाकिस्तानी आइडेंटिटी उसके साथ रहती है। तो उसको डबल आइडेंटिटी कह सकते हैं हम, या आइडेंटिटी क्राइसिस का सामना करना पड़ता है उसको। हम पूरे नावल के अंदर ये देखते हैं। इसके अलावा एक और कॉन्सेप्ट है वेस्टर्न कॉन्सेप्ट अदरिंग का। मतलब ये कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उसे अदर कंसीडर किया जाता है। ये कॉन्सेप्ट कंप्लीट मेरी पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी पर एक अलग वीडियो है, उसमें देख सकते हैं हम। तो अदरिंग के कॉन्सेप्ट को हम यहाँ एक ओपोजिट वे में देख रहे हैं। मतलब ये कि वेस्टर्न वर्ल्ड में जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं इनको अदर कंसीडर किया जाता है, इनके लोगों को, लेकिन यहाँ पर हम ओपोजिट देख रहे हैं। एक फॉरेनर जिसको हम अमेरिकन कह रहे हैं वो पाकिस्तान के अंदर एज एन अदर रह रहा है। मतलब ये चंगेज़ उसको माइनर कंसीडर कर रहा है, वो डरा हुआ है और वो बच रहा है, तो चंगेज़ उसको महफूज कर रहा है, उसको हिफाजत दे रहा है। तो यहाँ पर एक ऑपोजिट कॉन्सेप्ट हम देखते हैं कि एक फॉरेनर को एज अ माइनर ट्रीट किया जा रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट इसके अंदर हम देखते हैं। और लास्ट में है इस नावल का टाइटल। नावल का टाइटल है रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट। रिलक्टेंट कहते हैं ज़िद्दी इंसान को, और फंडामेंटलिस्ट वो होता है जो अपने बिलीव्स में स्ट्रिक्ट हो, स्ट्रिक्ट बिलीव्स हो जिसके। अब रिलक्टेंट है यहाँ पर चंगेज़ जो कि पाकिस्तानी है, और फंडामेंटलिस्ट है अमेरिका। अमेरिका के बिलीव्स ये हैं कि जो पाकिस्तानी है वो टेररिस्ट हैं, जबकि चंगेज़ रिलक्टेंट है, ज़िद्दी है इस चीज़ में कि हम पाकिस्तानी टेररिस्ट नहीं हैं। वो नॉवल के अंदर कहता है, you should not imagine that we Pakistanis are all potential terrorist, just as we should not imagine that you Americans are all undercover assassins. मतलब ये कि अमेरिका को अपने फंडामेंटल्स चेंज करने की ज़रूरत है, अपने बिलीव्स को चेंज करने की ज़रूरत है। पाकिस्तानी टेररिस्ट नहीं है और चंगेज़ रिलक्टेंट है, इसलिए वो अमेरिका में अपनी जॉब को छोड़कर पाकिस्तान वापस आ जाता है। तो ये मेनली इस नावल का टाइटल है रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।